हमस्कार दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आपका मेरे चैनल टॉक हो में पर दिप आज हम बात करेंगे बहुत ही less या तो rarely used medicine जो कि बहुत important है मेरी खुद के practice में भी मैंने शुरुवात के दिनों में मुझे ये medicine के बारे में बिलकुल भी नहीं मालूम था ये ना कहें तो चले बट मेरे हिसाब में या मेरे experience में आप ऐसा कह सकते हैं कि ये medicine के बिना काफी सार आज बात करने वाला है वह है हेलोडर्मा गिला मॉंस्टर से बनती है जो कि चिप्पली जैसा बड़ा सा जानवर है रेरले काटता है कभी इंसानों के इतने fatalities देखी नहीं गई ये काटने से इंसानों के इतने death देखी नहीं गई बट ये ये डेंजरस है होमियपेथि में इसका वेनम नौरूमली या तिपिकली सेरिबलर डिजीज ट्रीट करने में इस्तिमाल होता है सेरिबलर डिजीज इसके symptoms क्या होता है basically आपकी जो छोटी brain है जिसको हम सेरिबलंब बोलते हैं उसका काम आपका balancing phenomenon से तालुकात है वो आपकी body की balance और improvisation और एक तरीके से आपकी body को straight balancing में रखने के लिए coordination के लिए इस्तेमाल होती है नौ जब ऐसे बिमारिया होती है जिसमें cerebellum पे असर होती है तब आपकी balancing phenomenon irregular हो जाती है आप अपने आपको balance नहीं कर पाते हैं आगे गिरना पीछे गिरना side पे गिरना चाल ठीक से नहीं होना जिसको हम medical term में gate कहते हैं staggering gate, staggering मतलब balance बिना आप गिरने के tendency रखते हैं या तो आगे या तो पीछे helloderma इसके लिए सबसे बेहतरीन दवाई है इसलिए इसका काफी सारा common इस्तेमाल Parkinsonism जैसे बिमारियों में treat करने में इस्तेमाल होता है क्योंकि Parkinsonism cerebellum की बिमारी है जिसमें balancing नहीं रहता normally helloderma की key point क्या है एक तो उनका balancing phenomenon नहीं होता क्योंकि ये chiefly cerebellum पे काम करता है staggering gate होती है दूसरा और सबसे महत्वपूर्ण जो normally मैं patients के अंदर देखता हूँ वो है coldness जो affected area होता है वो बिलकुल ठंडा होता है patients काफी सारे बार ऐसा करते हैं कि उन्हें अंदर से भी वो काफी ठंडा लग रहा है इसलिए काफी सारे books में काफी सारे material medicas में इसको नाम दिया गया है Arctic coldness Arctic मतलब Arctic एक ऐसी जगह है जहां पे बिलकुल जमा हुआ है बिलकुल बरफिला इलाका है patients इतना ठंडक महसूस करते हैं अपने affected area में normally patients पीछे या left side में कितने की tendencies रखते हैं जिनको helloderma की जरुरत होती है hence काफी सारे पार ये medicine हमें unnotice जाती है बट बहुत सारे cases में आपको helloderma जैसी दवाईयां help कर सकती है more so since आपके ये cerebellum पे काम करती है तो वो paralysis की condition में भी आपको help कर सकती है patient आराम से निवाला निकल नहीं सकता है जिसको हम difficulty and deglutation कहते हैं जो के वापिस से एक neurological phenomenon की वज़ज़ से ये issue होती है क्योंकि आपकी brain वो coordination नहीं कर सकती है और muscles आपकी धीरे-धीरे काफी कमजोर होने लगती है काफी सारी बार eyeball movement कमजोर हो जाती है ये भी हेलो डर्मा मेरे experience में बहुत अच्छी तरीके से cover out करती है drooping of eyelids भी बहुत अच्छी तरीके से हेलो डर्मा cover करती है overall अगर बात करी जाए तो staggering gate अगर आपको दिख रहा है अगर आपको balancing में improper लग रहा है एक तरीके के Parkinsonism के जो basic reports, basic clinical examinations होते हैं वो positive निकल के आ रहे हैं patient physically ये महसूस कर रहा है कि उसे ठंडक काफी लग रही है affected area में जैसे पैरों में, हाथों में, जिस भी area का involvement हो उसमें वो ठंडक बहुत सारी महसूस कर चकता है coldness बहुत महसूस करता है चोटी मोटी नहीं but arctic coldness that means कि unusually वो cold होता है जो पहले कभी बेशन्यान हो नहीं किया उसका deglutation मतलब swallowing reflex बहुत कमज़र हो रहा है वो खुद माखुद कमज़र महसूस कर रहा है यह सारी चीज़ों में आपको हेलो डर्मा का इस्सिमाल देख कर करना चाहिए but mind well, बिना देखे बिना जाने सिर्फ मेरे कहने पर ही हेलो डर्मा का इस्सिमाल ना करें आपके नस्दीक के होमेपैट को पहले consult करें उसे अगर लगता है कि ठीक है हेलो डर्मा का केस सूटेबल है तो ही इसका इस्सिमाल करें मिलूंगा मैं आपको अपने नेक्स वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार